चाहे कितनी ही नाराज़गी हो जाए, पर इन तीन लोगों के साथ कभी बैर मत रखना। नमस्कार, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आज की वीडियो, आज की ये कहानी बहुत ही इंटरेस्टिंग है, मोटिवेट कर देने वाली है। आज की ये कहानी आपको सोचने पर मजबूर कर देगी। आज मैं एक ऐसी कहानी सुनाऊंगा आपको जिसमें हमें जीवन में सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। हमारे जीवन में हमारे द्वारा किया गया एक एक कर्म अपना फल और कुफल जरूर छोड़ता है। वो अलग बात है कि कोई कर्म अपना परिणाम तुरंत दिखाता है, कोई कर्म अपना फल देरी से देता है, परंतु यह सत्य है कि हमें अपने कर्म का हिसाब देना ही पड़ता है। दोस्तों, यह कहानी है एक सौतेले भाई की। इस कहानी में हमें पता चलेगा कि हम चाहे कितना ही ऊंचे उठ जाएं, लेकिन हमें ज़मीन से हमेशा जुड़कर रहना चाहिए। जो लोग ऊंचे उठने के बाद अपनी औकात भूल जाते हैं, ज़मीन से अपना रिश्ता तोड़ देते हैं, वे जब गिरते हैं तो फिर ज़मीन से और भी ज़्यादा नीचे पहुंच जाते हैं। इस माया को कभी अपना समझने की भूल मत करना। यह तो चंचल है, आज तुम्हारे पास, आज तुम्हारे पास है तो कल आपको ठुकरा करके किसी और के पास चली जाएगी। अपना तो वही होता है जो बिना स्वार्थ आपका हित चाहता हो और मुश्किल वक्त में वही आपके काम आता हो। एक बार को दुनिया आपको ठुकरा दे, लेकिन आपका अपना आपको कभी नहीं ठुकराएगा। दोस्तों, कहानी शुरू करते हैं। किसी गांव में एक जगन्नाथ नाम का व्यक्ति रहा करता था। एक प्रभाकर नाम का उसका बेटा था। प्रभाकर की उम्र लगभग सात आठ साल की रही होगी। तब बीमारी के चलते उसकी मां का देहांत हो गया। पत्नी के जाने के बाद जगन्नाथ बिल्कुल अकेले पड़ चुके थे। उधर खेत के साथ अपने बेटे की देखभाल भी करनी पड़ती थी। ऐसे कब तक चलता रहता, कब तक वे इतनी जिम्मेदारी का बोझ अकेले अपने सर पर ढोते। सगे संबंधी और रिश्तेदारों के कहने पर उन्होंने अपना दूसरा विवाह कर लिया। सोचा था कि उसके बेटे को एक माँ मिल जाएगी तो उसकी देखरेख अच्छे से हो जाएगी। उनकी दूसरी पत्नी मालती भी स्वभाव की बहुत अच्छी महिला थी। वे प्रभाकर के साथ कभी भेदभाव नहीं करती थी, अपने सगे बेटे की तरह उससे प्यार करती थी। धीरे धीरे समय गुजरता गया। दो वर्ष बाद मालती ने भी एक पुत्र को जन्म दिया। उसका नाम रखा चेतन। मालवी मालती जी ने चेतन और प्रभाकर को बहुत स्नेह से पाला। धीरे धीरे चेतन भी बड़ा होने लगा। चेतन अभी पाँच वर्ष का ही हो पाया था कि एक सड़क हादसे में उसके पिता जगन्नाथ की मौत हो गई। प्रभाकर अब काफ़ी समझदार हो गया था। पिता के गुजरने के बाद घर की सारी जिम्मेदारियों का बोझ उस प्रभाकर के कंधे पर आ गया था। दोस्तों, वो अभी पूरी तरह से ज़्यादा तंदुरुस्त भी हष्ट-पुष्ट भी नहीं हो पाया था, फिर भी अपनी जिम्मेदारियों को भली भांति से संभाल रहा था। अपनी माँ और छोटे भाई की देखरेख अच्छे से कर सके, इसलिए प्रभाकर ने अपनी पढ़ाई बीच में ही छोड़ दी और खेती बाड़ी मेहनत मजदूरी करके उनका पेट पालने लगा। प्रभाकर ने चेतन को एक बहुत ही अच्छे स्कूल में पढ़ने को बैठा दिया। प्रभाकर दिन रात मेहनत मजदूरी करके चेतन की सारी इच्छाएं पूरी करता था। एक पिता की तरह वो अपनी जिम्मेदारियों को निभा रहा था। दोस्तों, चेतन को किसी चीज़ की कमी नहीं महसूस होने देता था। चेतन को कभी लगा ही नहीं कि उसके पिता खत्म हो चुके हैं। प्रभाकर की यह हार्दिक इच्छा थी कि वह अपने भाई को पढ़ा लिखा करके एक कामयाब इंसान बना सके, उसके कहीं अच्छी जगह नौकरी लग जाए। यही सपने लेकर वो अपने भाई को पढ़ाई पूरी कराया। भाई को सफल बनाने के लिए प्रभाकर ने अपने सारे सपनों को मिट्टी में मिला दिया। मालती जी जब भी प्रभाकर से शादी करने के लिए बोलती थी तो प्रभाकर कह देता था, माँ पहले मैं छोटे भाई चेतन को एक कामयाब इंसान बना दूं, उसके बाद में मैं अपनी शादी के बारे में सोचूंगा। अगर मैंने शादी कर ली तो मेरे ऊपर पत्नी की जिम्मेदारी भी और बढ़ जाएगी, फिर मैं चेतन को पूरी तरह से सहयोग नहीं दे पाऊंगा। जब मेरे भाई की नौकरी लग जाएगी तो वह अपनी गृहस्थी का खर्च स्वयं उठा सकेगा और मेरा भी भार हल्का हो जाएगा, तब मैं अपनी भी शादी कर लूँगा। दोस्तों, अपने छोटे भाई के प्रति प्रभाकर का ऐसा प्यार देखकर के मालती बहुत खुश होती थी। खुश में कभी-कभी उनकी आंखें भी भर आती थीं। सोचती थी कि कहीं ऐसा ना हो कि छोटे भाई की खुशियों के चक्कर में प्रभाकर खाली हाथ रह जाए। प्रभाकर अपनी माँ को समझा देता, माँ तू भी क्या-क्या सोचती रहती है, एक बार चेतन की नौकरी लग जाने दे, फिर देख सब ठीक हो जाएगा। इस प्रकार समय गुजरता गया। चेतन का भी प्रारंभिक शिक्षा पूरी हो गई। उसे आगे की पढ़ाई पूरी करने के लिए शहर में जाना था। आगे की पढ़ाई का खर्च मेहनत मजदूरी से नहीं चल सकता था, इसलिए प्रभाकर ने अपना घर का खेत एक साहूकार के यहाँ गिरवी रख दिया। उन्हीं पैसे से उसने अपने भाई को शहर के एक बड़े कॉलेज में पढ़ने को भेज दिया। चेतन एक हॉस्पिटल में रहता था और अपनी पढ़ाई करने लगा। प्रभाकर मजदूरी करके भाई के खर्च के लिए हर महीने पैसे पहुंचा देता था। समय के साथ जब चेतन की शिक्षा पूरी हुई तो उसे एक बड़ी, बड़ी कंपनी में नौकरी मिल गई। वो कंपनी के मैनेजर के पद पर काम करने लगा। प्रभाकर को जब यह खबर मिली कि छोटा भाई चेतन एक कंपनी में मैनेजर बन गया है तो उसे बड़ी खुशी होती है। आखिर क्यों ना हो, जिस सपने को लेकर के वह इतनी बरसों से भाई को पढ़ा रहा था, आज वह पूरा हो चुका था। प्रभाकर की मेहनत रंग लाई। खुशी में उसने पूरे गांव में मिठाइयाँ बंटवाई। माँ भी बहुत खुश थी कि अब मेरा बेटा, मेरा छोटा बेटा नौकरी के पैसों से पहले से गिरवी रखे घर और खेत को साहूकार से छुड़ा लेगा। अब चेतन के गांव लौटने का इंतजार करने लगे। फोन पर जब भी बात हो जाती थी तब चेतन जल्द ही गांव लौटने की बात कहता था और फोन रख देता था। दोस्तों, इधर माँ और बड़े भाई का इंतजार करते करते, माँ और बड़े भाई को इंतजार करते करते छः महीने बीत चुके थे, लेकिन चेतन अभी भी गांव नहीं लौटा था। नौकरी लग जाने के बाद वो एक दिन गांव नहीं आया था। साहूकार का ब्याज उनके ऊपर चढ़ता जा रहा था। साहूकार ने उन्हें कई बार नोटिस भिजवाया कि हमारे पैसे देकर के अपना घर और जमीन छुड़ा लो, वरना हम घर और खेत पर अपना कब्जा कर लेंगे। प्रभाकर के पास इतने पैसे नहीं थे कि वह साहूकार से अपना घर और खेत छुड़ा पाता। सारे पैसे तो उसे चेतन की पढ़ाई में लगा दिए थे। अब एक उम्मीद सिर्फ चेतन की ही बची थी। जब वो गांव आकर के सेठ के पैसे को चुका करके घर और जमीन को छुड़ा लेगा। इंतजार करते करते एक दिन प्रभाकर ने चेतन को फोन में लाया और कहा, भाई तुम गांव कब आओगे और माँ तुम्हारा कितना इंतजार कर रही है। साहूकार रोज जमीन पर कब्जा करने का नोटिस भिजवा देता है, तुम आ जाओ तो साहूकार का ऋण चुक जाता है। जब से तुम्हारी नौकरी लगी है तब से एक भी बार तुम अपनी सूरत हमें नहीं दिखाने आए। माँ भी तुम्हें देखने के लिए तरस रही है, बेचैन है। दोस्तों, चेतन का जवाब सुनकर प्रभाकर एकदम से सन्न रह गया। उसका मुंह खुला का खुला रह गया, एक भी शब्द उसके मुंह से नहीं निकला। दरअसल चेतन ने उधर से कहा था कि भैया तुम बार बार फोन मत किया करो, मेरे पास तुमसे बात करने का समय नहीं है। मेरी शादी इस कंपनी के मालिक की बेटी से हो गई है। मैंने उसे तुम्हारे और माँ के बारे में नहीं बताया, क्योंकि अगर मैं उसे कहूँगा कि मेरी माँ और भाई गांव में रहते हैं और वे बहुत गरीब हैं, तो वह समझेंगे कि मैं बहुत गरीब परिवार से आता हूँ। इससे मेरी इज्जत, मेरी इमेज पर बहुत असर पड़ेगा। आज से तुम्हारा मेरा संबंध खत्म हो गया है। भगवान के लिए आप मुझे भूल जाना और हाँ, यह बार बार मुझे फ़ोन मत करना। दोस्तों, चेतन की बातों को सुनकर प्रभाकर को ऐसा लगा जैसे किसी ने अचानक से खंजर भोंक दिया हो। कहने लगा, चेतन, यह तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें कामयाब बनाने के लिए मैंने कितनी मेहनत की है। अपने सारे सपनों को दबाकर तुम्हारी कामयाबी को ही मैंने सपना बनाया था, और तूने यह बात कहते हुए एक क्षण का भी समय नहीं लगाया। चेतन बोला, अरे भाई, तुमने मेरे लिए जो किया है वो कुछ नया नहीं है। सभी भाई, सभी बाप ऐसा करते हैं। नौकरी की बात तो उसमें तुम्हारा कोई योगदान नहीं है। नौकरी तो मुझे मेरे टैलेंट के दम पर मिली है। खबरदार जो आज के बाद तुमने मेरे पास फ़ोन किया तो मैं अपनी ज़िंदगी से खुश हूँ और मेरे जीवन में दखल देने की कोशिश मत करना। मैं तुम्हारा कोई भाई भाई नहीं हूँ। तुम मेरे सौतेले भाई हो और मेरी कमाई की आस छोड़ करके अपनी खुद की कमाई के बारे में सोचो। मैं अपनी कमाई की एक फूटी कौड़ी भी आपको नहीं दूंगा। इतना कहकर के चेतन ने फोन काट दिया। फोन कटते ही प्रभाकर की आंखों में आंसू झलक आए। सोचने लगा कि जिस भाई के लिए मैंने अपनी शादी तक नहीं की, उस भाई ने एक झटके से संबंध खत्म कर लिया। मुझे चेतन से ऐसी उम्मीद नहीं थी दोस्तों। अब जब चेतन की सारी बातें प्रभाकर ने अपनी माँ को बताई तो उससे भी बहुत भारी सदमा लगा। सोचने लगी कि प्रभाकर तो मेरा सौतेला बेटा है, अगर यह कुछ कहता तो ठीक भी था, पर मेरे सगे बेटे ने ही मुझे बुला दिया। बेटे का यह व्यवहार माँ से बर्दाश्त नहीं हुआ। वो बेचारी बिना मौत के ही संसार से चल बसी। उसे अटैक पड़ गया। उसके मरने पर भी चेतन नहीं आया, मानो कि उसने सब कुछ भुला दिया हो। माँ के जाने के बाद प्रभाकर की सारी उम्मीदें नष्ट हो चुकी थीं। साहूकार के पैसे न लौटा पाने की वजह से घर और जमीन पर साहूकार ने अपना कब्जा जमा लिया था। प्रभाकर को घर छोड़ करके जाना पड़ा। उनके रहने का कहीं ठिकाना नहीं था, इसलिए वे एक अनाथ आश्रम में जाकर के रहने लगे। वे पूरे दिन अकेले अकेले ही खोए खोए रहते थे। किसी से बोलना अच्छा नहीं लगता था, ना किसी के पास बैठना, मानो उनका ईश्वर पर से विश्वास ही उठ गया हो। भाई के दुर्व्यवहार ने उन्हें अंदर से झकझोर करके रख दिया। पर कहते हैं भगवान के यहाँ देर है, अंधेर नहीं। उस आश्रम का जो मैनेजर था वो एक नौजवान युवक था। वो सारे दिन प्रभाकर की ओर देखता रहता था, क्योंकि प्रभाकर पूरे दिन अकेले बैठकर के विचारों में ही खोया रहता था। मैनेजर का नाम था रोहित। एक दिन रोहित प्रभाकर के पास आया और उसने उनकी पूरी कहानी सुनी तो उसे भी बड़ा दुख हुआ। रोहित ने कहा, अंकल, मैं भी बिना माँ बाप का हूँ, क्या आज से मैं आपको पिताजी कहकर के बुला सकता हूँ? मैं चाहता हूँ कि आज से आप मेरे पिताजी बनकर के मेरे घर पर रहें। चलो मेरे घर। इतना कहकर के रोहित प्रभाकर को अनाथ आश्रम से अपने घर बुलाकर के लाता है और पिता की तरह उनका ख्याल रखने लगा। प्रभाकर कहने लगा, बेटा तुम बहुत महान हो। आजकल तो बेटे माँ बाप को तो समझकर वृद्ध आश्रम छोड़ जाते हैं और तुम एक हो जो मुझे पिताजी मान करके अनाथ आश्रम से उठा करके घर ले आए हो। तुम जैसे बेटों की वजह से ही आज भी पृथ्वी पर मर्यादा जीवित है। मुझे तुम पर बहुत गर्व है। तब रोहित बोला, पिताजी, जिन बेटों के सिर पर माँ बाप का हाथ होता है बहुत भाग्यशाली होते हैं। मैंने बचपन से ही अपने माँ बाप को खो दिया था। मैंने कभी माँ बाप को प्यार नहीं देखा था, लेकिन आपको पिता के रूप में पाकर के मुझे संसार की सबसे बड़ी दौलत मिल गई है। प्रभाकर उसी दिन से रोहित के घर में एक बाप की तरह रहने लगे। सोचने लगे कि ईश्वर, तुम्हारी लीला भी बड़ी विचित्र है। जो अपना था उसने पराया बना दिया और जो पराया था उसने अपना बना लिया। एक दिन प्रभाकर सब्जी लेने बाजार गए। दुकान पर खड़े सब्जी खरीद ही रहे थे, तभी पीछे से एक भिखारी ने उनसे कहा, भाई मैंने चार दिन से कुछ नहीं खाया है, भगवान के लिए मुझे कुछ पैसे दे दो। भिखारी की आवाज़ सुनकर के प्रभाकर को ऐसा लगा जैसे वह आवाज़ उनकी जानी पहचानी हो। उन्होंने पीछे लौट करके देखा तो उनके होश उड़ जाते हैं। उन्होंने देखा कि उनका ही छोटा भाई चेतन भिखारी के रूप में खड़ा है, जिसकी हालात बहुत खराब थी, जो बहुत कमजोर हो गया था। चेतन को देखकर के प्रभाकर भी बड़े असमंजस में पड़ गए और प्रभाकर को देखकर के वो भिखारी भी एकदम से हक्का बक्का सा खड़ा हो गया और अपने बड़े भाई प्रभाकर को देख करके उसका सर नीचे झुक जाता है। उसकी आंखों से आंसुओं का सैलाब चल पड़ा। उसके मुंह से कोई शब्द नहीं निकल रहा था। वह अपने भाई को एक टक लगा करके ही देख रहा था। प्रभाकर ने पूछा, चेतन, तुम और तुम्हारी यह हालत कैसे हुई? चेतन ने कहा, भाई, यह सब मेरे कर्मों के फल हैं। मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया था, और तो और मैंने अपनी सगी भी माँ को भी नहीं देखा। उसी पाप की मुझे ईश्वर ने सजा दी है। इतना कहते हुए चेतन बेहोशी में हो जाता है। भाई को बेहोश देखकर के प्रभाकर घबरा कर उन्होंने तुरंत फोन करके अपने बेटे रोहित को बुलाया और चेतन को फौरन अस्पताल में भर्ती करवा दिया। डॉक्टर ने कहा, घबराने की कोई बात नहीं है, कई दिन से खाना ना मिलने से उसकी यह हालत हो गई है, जल्दी ही ठीक हो जाएगा। रोहित ने कहा, पिताजी, तब तक आप घर जाइए, इनके पास मैं बना रहूँगा, होश आने पर मैं आपको बुला लूँगा। प्रभाकर ने कहा, नहीं बेटा, इनके होश आने तक मैं यहीं रहूँगा। बेहोशी की हालत में जो पड़ा है वह मेरा छोटा भाई चेतन है। यह सुनकर के रोहित भी चौंक जाता है कि थोड़ी देर बाद जब चेतन को होश आता है तो अपने तो उसने अपने भाई को पास बुलाया और उसके चरणों में लिपट करके रोने लगा। वो बार बार उनसे अपने किए की क्षमा मांगने लगा। प्रभाकर ने पूछा, भाई, आप बहुत बड़े आदमी बन गए थे, फिर आपकी यह हालत कैसे हो गई? तब चेतन ने बताया, भाई, मेरे बहू और बेटे ने सारी दौलत अपने नाम कर ली और मुझे धक्का मार कर के घर से निकाल दिया। यह कर्मों की सजा है जो आज मैं दर दर मांगता फिर रहा हूँ। सच तो यह है कि ईश्वर की लाठी जब पड़ती है तो किसी को सुनाई नहीं देती। जब मैंने किसी अपने को रुलाया था तो किसी अपने ने मुझे रुला दिया। प्रभाकर ने उसे बयां किया और कहा, भाई तुम चिंता ना करो, तुम्हारे बेटे ने तुम्हें घर से निकाल दिया है, लेकिन लेकिन मेरा बेटा तुम्हें अपना लेगा। दोस्तों, रोहित अपने पिता के भाई चेतन को अपने घर बुलाकर के ले जाता है और अपने सगे चाचा की तरह उनकी भी देखभाल करने लगता है। कर्म का दंड मिलता जरूर है, भले ही उसमें देरी कितनी भी हो जाए। दोस्तों, आप इस कहानी को सुनकर के समझ गए होंगे कि हमें कभी भी अपनों को धोखा नहीं देना चाहिए। यदि हम अपनों को धोखा देते हैं तो फिर हमें अपने धोखा दे जाते हैं। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।